Hello Strengths, आज की इस वीडियो में हम लोग Change of Gender उसके कुछ Rules को देखेंगे इससे पहले मैंने Rule 3 तक कवर कर लिया है, अब जो है Rule 4, Rule 5 and Rule 6 देखेंगे तो सबसे पहले हम लोग का Rule 4, Rule 4 में है क्या? बाइडिंग ESS and omitting the verb of the masculine ending यानि की वर्ड में पहले ESS add करेंगे उसके बाद omit omit मतलब होता हटा देना, remove करना, the verb of the masculine ending जो masculine end जहां पे हो रहा है वो word उसके पहले वाला end वाला वर्ड को हटा देंगे omit कर देंगे, जैसे की example है, actor यहां पे जो word actor है, यह तो masculine में है the word actor is in masculine और इसका अगर हम लोग feminine करने के लिए जा है तो यही वाला rule apply होगा जो की उपर में है तो actor का क्या हो जाएगा, actor is क्या हो गया, इसमें सबसे पहली बात तो यह कि इसमें e double s जो है add हो गया और दूसरी बात यह कि जो omitting the way of the masculine ending यह ending है masculine का और इसके पहले एक वावल है o इसको क्या कि हम लोग omit कर दिये, इसके बाद हम लोग सिर्फ o को omit करके r को sip लिए, t को लिए है और फिर e double s को add कर दिये है तो ऐसे ही होता है यह rule 4 जो है change करने वाला है यह भी कुछ particular word है जो आपको लिखवा दे रहा है आप लोग note down कर लिजिएगा जिसमें हम लोग yellow rule apply कर सकते है जरूर नहीं हर सभी word में yellow rule apply करेंगे तो masculine से feminine फिर से change करते है conductor का क्या हो जाएगा conductress इसमें क्या होगा, o जो है वो उसको omit कर दिया गया और सिर्फ t और r को लिए गया o को omit करके और e double s को add कर दिया गया next word है director director का feminine क्या हो जाएगा direct press अब कुछ ऐसा भी word है जिसके एकदम end में है क्या bubble जैसे की negro इसके end में बिल्कुल bubble है यहाँ पर तो क्या था bubble उसके बाद एक consonant था तो masculine end जहाँ पर हो रहा था उसका bubble को omit कर दे रहा था अब जो एकदम end में इसका कैसे change होगा नेग्रेस इसका भी bubble कोटा दिये direct r को लिख दिये और e double s हो गया इसी तरह है porter porter में क्या हो जाएगा porteris इसमें भी e को मिट किया मैंने और e double s हो गया next word है हम लोग का songster इसका क्या हो जाएगा songstress next word हम लोग क्या है tiger tiger मतलता है बाग इसका feminine क्या हो जाएगा tigeris done next है next word is traitor traitor का क्या change हो जाएगा traitoris okay अब और two words है जो कि जिसमें यही वाला rule जो है apply किया जाता है hunters और एक हो गया instructor तो इसका क्या हो जाएगा instructoris done यहाँ पे जो एक word negro है इहाँ पे last में ववेल दिया हुआ है जिसको अटाग हम लोग e double s किया है तो यह तो एक अलग category नहीं हुआ बलकि इसी में word है मतलब इसी category का है बस सिर्फ इसके last में एक word ले अगर ऐसा हम लोग को मिलता भी है तो उसको हम लोग ऐसा ही करके feminine change करेंगे और यह जो सारा category है यह इसी का category से belong करता है यहाँ पे कुछ specific words है जो की rule 4 के apply करने पे बनता है तो इसको अगर हम लोग माइंड में रखे इसका concept बना कर रखे तो एक्जाम में easy होगा masculine to feminine में change करते वक्त अब हम लोग चलते है rule 5 की ओर क्या है यह बाइ एड़िंग ESS to the masculine in a less regular way ESS तो एड़ करेंगे लेकिन यहाँ पे a less regular way इसका मदलब क्या होता है इसका मदलब होता है कि यह तो word के starting middle या फिर end में कोई change या फिर कोई word omit हो सकता है कोई fixed यहाँ पे है नहीं इसलिए less regular way ठीक है मतलब regular उतना नहीं होगा कि ज़रूरी नहीं है कि इसमें EEE से आट केजिए बीच में कुछ change ना केजिए नहीं इसमें बीच में कुछ change भी हो सकते है example के लिए क्या है abort यह word तो masculine में है इसका अगर हम लोग feminine में change करते है feminine में तो क्या हो जाएगा abase यहां पर क्या हुआ क्या omit हो गया t omit हो गया ववल तो omit होगा उसके बाद EWS add हो गया तो इसलिए यहां पर बोला थे less regular way यानि कि जरूरी नहीं है कि पूरा EWS लगा के कुछ भी omit हो सकता है next word हम लोग का है duck duck का क्या हो जाएगा duchess यह हो गया imperer imperer का क्या हो जाता है empress next is governor governor का क्या change हो गया governance यहां पर duck था k को remove कर दिये h उसके बाद EWS हो गया emperor यहां पर EWS add हो गया लेकिन उससे पहले e और o और एक ठो आर मतलब यह तीनों चीज़ जो हट गया सिफ क्या रहे गया आर उसी तरह governor में भी उसी type का change हुआ है next is sorcerer इसके क्या हो जाएगा sorcerers यह हो गया हम लोग का change sorcerers यहां पर तो total 5 words है more 5 words are there जिसमें जो हम लोग का ऐसा change occur होता है master क्या हो जाएगा यहां कि master का miss भी हो सकता है और master का एक बार mistress भी हो सकता है तो आप लोग यह 10 words को हमेशा mind में रखिएगा क्योंकि exam perspective से important है masculine में feminine में change करते वाग इसमें कोई fix rule नहीं रहता बस EWS add करना यह fixed है बट बीच में changes हो सकता है feminine यह हम लोग का topic है foreign feminine इसमें होता क्या है foreign feminine में जो masculine में word है और उसको feminine में change करते वाग हम लोग का कोई idea ही नहीं होता है कि इसमें होगा क्या change तो इसको जो है यह कुछ words है जिसको हम लोग को learn कर लेना था या फिर mind में हमेशा रखना परता है यह कुछ particular words जो है तो पहला है administrator इसका क्या change करेंगे हम लोग change हो जाएगा feminine में administrative okay हम लोग सोचे भी नहीं थे कि इस तरह सा कुछ change हो जाएगा बट ऐसा ही change होता है यह रहा masculine और यह रहा feminine एक्दम बिलकुल odd मतलब change हो जाता है तो इसको exam perspective से इस word important भी है यह सब exam में आ भी जाता है तो हम लोग इस सब mind में रखना पड़ता है view इसका क्या change हो जाएगा belly change हो गया kazar इसा बोली दिया है foreign feminine यान कि ऐसा feminine word आएगा ऐसा रखता है कि foreign से यह word जो है I am next is kazar इसका क्या change हो जाएगा kazarana kazarina next is dawn इसका change हो जाएगा donna another is executor इसका हो जाएगा execute rex more there are only total five words and more five words are there hero का क्या हो जाएगा heroine कोई rule यहाँ पर समझ भी नहीं आएगा कुछ पता भी नी चला बस ऐसा है कि hero का heroine feminine word है next is prosecutor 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 का क्या change हो जाएगा prosecutor another word is signal signal का हो जाएगा signora more two words are there next is sultan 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 का क्या change हो जाएगा sultana and the last one testata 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 का हो जाएगा testat risk यह कुछ words है masculine masculine से feminine हो गदलने का जिसके उनों को माइन में रखना परता हमेंसा इसमें कोई rule है नहीं rule seven इसमें क्या है nouns in common gender मतलब कि वो सारा नाउन जो common gender यान कि जिसको देख के पता नहीं चलता है कि वो male है या female है इसका मतलब वो common gender के list में आता है तो उसका masculine से feminine में change नहीं किया जाता है जैसे कि बेबी नेक्स्ट वर्ड इस थीफ और फैन पैरेंट एनीमी बर्ड प्यूपिल मतलब होता है भी द्यार थी फ्रेंड नेक्स्ट वर्ड है सर्वेंट नेक्स्ट इस चाइल्ड फिर हम लोग का कॉजिन अनदर इस रिलेशन एंड लास्ट वर्ड इस पर्सन तो यहां पे कुछ स्पेसिपिक वर्ड है जो की common gender के कटेगरी में आता है और इसका हम लोग masculine से feminine में चेंज नहीं करते हैं तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही अगर आप लोग common change in the gender के concept को अच्छे समझना चाहते हैं तो पार्ट वन में भी मैंने तीनों रूल बता दिया है तो आप लोग आप पर जाके देख सकते हैं प्रस्क्रिप्शनल लिंक दे दूंगे मैं और अगर आप लोग को content अच्छा लगा हो आज की टॉपिक का तो ज्यादा ज्यादा सेर कीजिए लाइक कीजिए और में चैनल को सब्सक्राइब कीजिए थांक्स वोचिंग